राजिस्थान के बारा जाला बार जिले के कोलू खेडी कला में सडक सहित पुलिया छटी ग्रस्त है ग्रामिलों ने बदाय कि सडक की पुलिया पर भारी वहन निकलने पर भै बना रहता है कोलू खेडी कला ग्राम पंचाय से लेकर गुराडी चौराहे तक सड़क का खस्ता हल हो चुका है कमाई सेवक रामचंद्र मेरोठा ने बताया कि पुलिया के तार निकलने की कारण आने जाने वाले लोगतारों में उलज कर गिर जाते हैं पुलिया के तारों से आये दिन हाज से होते रहते हैं सड़क मार्ग पर चातर चात्रों को भी परिशानीों का सामना करना पड़ता है विगत कही दिनों से राजिस्थान बस सेवा भी बंद भील समाजिला अद्यक्ष जमना लाल भील ने बताये कि पहले राजिस्थान बस सेवा संचालित थी वर्तमान में बंद हो जाने के कारड दरजनों गाउं को परिवहन बस के बाद होने से दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है प्राइविट निजी वहनों की मनमानी की चलते मनमर्जी किराया बसूला जा रहा है राजिस्थान परिवहन बस सेवा बंद हो जाने से दरजनों गाउं धाड़ी के लोग चिंतित हैं इस मामले को लेकर कही बार छेत्रों की विधायक गोविंद रानी पुरिया को भी अवगत कराया परंतु मामला जस्का तस है कोलू खेडी कलांगराम पंचायत बस स्टेंड पर यात्रियों के लिए सोचाले तक नहीं बना हुआ है मूल भूत सुवधाओं से वंचित हैं बस स्टेंड पर पेजल विवस्था तक उपलब्द नहीं आपको बता दे की कोलू खेडी कला से लेकर गुराड़ी चौराहा तक सड़क गड़ों में तबदिल हो चुके हैं इसी के साथ साथ इस्थाने निवासियों सहित दरजनों गाओं के लोग अपनी रोज मर्रा आवश्यक्ता अनुसार जरूरत के सामान खरीदने के लिए मनोहर थाना कस्वे में पहुँचते हैं चात्र चात्रों को भी काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है प्राइवेट निजी वहानों के मनमानी के चलते मोटी रकम बसूली जा रही है पहले ही बदहाल सडक से लोगों की हालत खराब कर रखी है बदहाल सडक लोगों के लिए जी का जंजाल बनी हुई है प्राइवेट पूरणी वहां से लेकर बीच का पूरा रोड बिल्कुल खुद चुका है दो-तीन पूलिया बिल्कुल इस बरसाद में बिल्कुल खतम हो गी है आने जाने के लिए भी साधन में बहुत परिशानी आ रही है और अमारे पूरी ग्राम पंचयाद में ये हर जगे पूलिया है, रस्ता है, बहुत खराब हो चुके है और अमारी बुज्ट तरी समस्य है ये सरकार अमारे साथ सोतना विवार कर रही है